Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल द इंडियन एक्सप्रेस में छपे लेख Atmanirbhar in defence production where India stands among Indo Pacific nations के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह ऑडियो आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी खंड से जुड़ा है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भर होता भारत। आंतरिक दृष्टि से भारत अभूतपूर्व सामाजिक आर्थिक परिवर्तन के दौर से गुजर रहा है। इसमें आर्थिक मोर्चे पर आगे बढ़ते हुए भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। हालाँकि भारत में अभी भी कई चुनौतियाँ मौजूद हैं। इन्हीं चुनौतियों में से एक चुनौती भारत की सीमा सुरक्षा को लेकर बनी रहती है। इससे निपटने के लिए भारत लगातार अपनी क्षमताओं का विस्तार कर रहा है। इस क्षमता विस्तार में भारत में ही स्वदेशी रूप से विकसित रक्षा उपकरणों का निर्माण करना भी शामिल है। दरअसल भारत की सामरिक अवस्थिति और इसके बढ़ते वैश्विक संबंधों के कारण ऐसे मुद्दों पर कार्य करने की जरूरत होती है जो राष्ट्रीय हितों को सुरक्षित रखने के लिए जरूरी होते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने रक्षा उपकरणों के उत्पादन में आत्मनिर्भर बनने का लक्ष्य रखा। इसके बाद भारत इस क्षेत्र में नित नए मुकाम हासिल कर रहा है। असल में रक्षा क्षेत्र को आत्मनिर्भर भारत मुहिम से जोड़ने के बाद इसमें खासी प्रगति देखी जा रही है। यही वजह है कि हाल ही में SIPRI यानी Stockholm International Peace Research Institute द्वारा जारी रिपोर्ट में रक्षा उत्पादन में आत्मनिर्भरता के मामले में भारत ने चौथा स्थान प्राप्त किया है, जो भारतीय रक्षा उद्योग की एक बड़ी उपलब्धि है। SIPRI की रिपोर्ट में भारत का ये मुकाम इस मामले में काफी महत्वपूर्ण हो जाता है कि भारत को अब तक रक्षा उपकरणों के सबसे बड़े आयातक देशों में गिना जाता था, लेकिन अब भारत आयातक के साथ-साथ रक्षा उपकरणों के निर्यातक के रूप में उभर कर सामने आया है। तो ऐसे में हमारे लिए SIPRI की रिपोर्ट को विस्तार से जानना जरूरी हो जाता है। इसीलिए आज के आर्टिकल में हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस रिपोर्ट में भारत की क्या स्थिति है और इसके क्या मायने हैं। इसके साथ ही हम समझेंगे कि भारत की इस क्षेत्र को लेकर क्या रणनीति है। इसके अलावा हम यह भी देखेंगे कि इस मामले में भारत के सामने क्या चुनौतियाँ हैं।
तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि क्या है SIPRI द्वारा जारी हालिया रिपोर्ट। दरअसल SIPRI ने हिंद प्रशांत क्षेत्र में स्थित 12 देशों को लेकर आत्मनिर्भर हथियार उत्पादन क्षमताओं के संदर्भ में एक अध्ययन किया था। इन देशों में ऑस्ट्रेलिया, चीन, भारत, इंडोनेशिया, जापान, दक्षिण Korea, Malaysia, Pakistan, Singapore, Taiwan, Thailand और वियतनाम शामिल हैं। अध्ययन में इन देशों को शामिल करने के पीछे SIPRI का तर्क है कि ये देश इस क्षेत्र में सबसे ज्यादा सैन्य खर्च करने वाले देश हैं। SIPRI का यह अध्ययन साल 2020 तक के डेटा पर आधारित है। इसमें हिंद प्रशांत क्षेत्र में रक्षा खरीद के लिए देशों द्वारा बढ़ते आवंटन को भी शामिल किया गया है। अध्ययन के मुताबिक हिंद प्रशांत क्षेत्र में आत्मनिर्भरता की सीमा को समझना और निर्धारित करना इन देशों के बीच भरोसे और आत्मविश्वास को समझने के लिए काफी महत्वपूर्ण है। अपने इस अध्ययन के बाद SIPRI ने arms production capabilities in the Indo Pacific region नाम से एक रिपोर्ट जारी की। रिपोर्ट के मुताबिक आत्मनिर्भर हथियार उत्पादन क्षमताओं में चीन इस क्षेत्र में पहले स्थान पर है, जबकि जापान दूसरे स्थान पर है। अगर भारत की बात करें तो इसमें भारत ने चौथा स्थान हासिल किया है, वहीं दक्षिण कोरिया तीसरे और पाकिस्तान आठवें स्थान पर है। इस रिपोर्ट को तैयार करने के लिए तीन संकेतकों का सहारा लिया गया है। ये संकेतक हथियारों की खरीद, शस्त्र उद्योग और मानव रहित समुद्री वाहन हैं। रिपोर्ट में समुद्री क्षेत्र के अध्ययन को शामिल करने के पीछे का तर्क ये है कि हिंद प्रशांत क्षेत्र एक समुद्री थिएटर के समान है और इसकी ज्यादातर संवेदनशील जगहों पर नौसेनाएं तैनात हैं। रिपोर्ट के मुताबिक एशिया और ओशिनिया 1980 के दशक के उत्तरार्ध से निरंतर विकास के साथ सैन्य खर्च में वृद्धि की सबसे लंबी निर्बाध अवधि वाले क्षेत्र हैं। हिंद प्रशांत क्षेत्र के देशों ने अपने सशस्त्र बलों को समर्पित संसाधनों में वृद्धि के साथ सैन्य क्षमताओं में भी सुधार किया है। यही वजह है कि इस क्षेत्र में स्थित 18 हथियार विनिर्माण कंपनियों को साल 2020 में दुनिया की 100 सबसे बड़ी हथियार कंपनियों में स्थान मिला था। हालांकि इस क्षेत्र में मौजूद देशों की सेनाएं आयातित हथियारों पर भी निर्भर हैं। इसका अंदाजा इस तथ्य से लगाया जा सकता है कि 2016 से 20 के दौरान दुनिया के पांच सबसे बड़े हथियार आयातकों में से तीन इस क्षेत्र से थे। हालांकि कुछ देशों के पास अपने सैन्य बलों की सभी जरूरतों को पूरा करने के लिए सक्षम हथियार उद्योग स्थापित करने की क्षमता है। यहाँ एक रोचक तथ्य यह भी है कि बेशक रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता के मामले में चीन इस रिपोर्ट में पहले स्थान पर है, लेकिन 2016 से 20 में चीन दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा हथियार आयातक देश था। चीन ने अपनी नीतियों के माध्यम से रक्षा उद्योग क्षेत्र में प्रगति करते हुए इसे इस हद तक विकसित कर लिया है कि अब यह चीनी सेना यानी पीपल्स लिबरेशन आर्मी की जरूरतों को पूरा करने में लगभग पूरी तरह से सक्षम है। हालांकि अभी भी चीन हथियारों का आयात कर रहा है, लेकिन इसकी मात्रा बहुत कम है, जो अध्ययन में शामिल 12 देशों द्वारा कुल हथियार खरीद का मात्र 8 फीसदी है। यहाँ इस बात का उल्लेख करना महत्वपूर्ण है कि चीन और दक्षिण कोरिया दुनिया के 10 सबसे बड़े हथियार निर्यातक देशों में शामिल हैं। वहीं ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो यह ज्यादातर हथियारों के आयात पर निर्भर है, बजाय निर्माण के। यही कारण है कि ऑस्ट्रेलिया 2016 से 20 में दुनिया का चौथा सबसे बड़ा आयातक देश था। इस दौरान इसके हथियार खरीद की कुल मात्रा में अठानवे फीसदी आयात का हिस्सा शामिल था। ऐसे ही शेष अन्य देश भी थोड़े बहुत अंतर के साथ इस सूची में शामिल हैं। हालांकि वियतनाम को डेटा की कमी के कारण अंतिम रैंकिंग में शामिल नहीं किया जा सका। आइए अब समझते हैं कि इस मामले में भारत की क्या स्थिति है और रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के लिए भारत क्या रणनीति अपना रहा है। जैसा कि रिपोर्ट बताती है कि भारत ने 1950 के दशक के बाद से एक पर्याप्त हथियार उद्योग का विकास किया है, जो अपने खुद के डिजाइन विकसित करने में सक्षम है। इस तरह भारतीय घरेलू हथियार उद्योग का विकास भारत की क्रमिक नीतिगत योजनाओं का परिणाम है। मौजूदा हथियार औद्योगिक नीति व्यापक रूप से make in India नीति में शामिल है, जो विदेशी कंपनियों के साथ साझेदारी में स्थानीय उत्पादन को बढ़ावा देती है। ये प्राथमिकताएं बजटीय आवंटन में भी स्पष्ट रूप से परिलक्षित होती हैं। 2021 के सैन्य व्यय में भारत ने घरेलू उपकरण अधिग्रहण के लिए अपने पूंजीगत परिव्यय का चौंसठ फीसद निर्धारित किया था। गौरतलब है कि इस लक्ष्य को न केवल पूरा किया गया, बल्कि उससे ज्यादा की खरीद की गई। यही वजह है कि सरकार ने 2022 के लिए इसे बढ़ाकर अड़सठ फीसदी कर दिया। ऐसे ही स्थानीय हथियार उद्योगों के विकास को बढ़ावा देने के लिए 2020 और 2022 के बीच भारत सरकार ने सैन्य उत्पादों की तीन सूचियां जारी की, जो आयात प्रतिबंध के अधीन है। इसमें 300 से ज्यादा सैन्य उपकरण और वस्तुएं शामिल हैं। इस तरह सरकार अपनी आयात नीति को कठोर बनाकर भारतीय हथियार उद्योग को बढ़ावा देने का काम कर रही है।
घरेलू उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने भारत में ही रक्षा उपकरणों के निर्माण के लिए करीब 460 से ज़्यादा लाइसेंस जारी किए थे। इसके अलावा रक्षा उपकरणों का उत्पादन करने वाली कंपनियों में एफडीआई यानी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की सीमा बढ़ाकर चौहत्तर फ़ीसदी कर दी गई है। गौरतलब है कि भारत का 2021 में रक्षा बजट दुनिया में तीसरे स्थान पर था। हालाँकि यह 2020 की तुलना में शून्य दशमलव नौ फ़ीसदी ही ज़्यादा है, लेकिन साल 2012 की तुलना में 33 फ़ीसदी ज़्यादा है। इस बार का रक्षा बजट पिछली बार की तुलना में 19 फ़ीसदी ज़्यादा है। वहीं पूंजीगत व्यय को 12 फ़ीसदी ज़्यादा रखा गया, जिसमें नए हथियार, विमान, युद्धपोत और अन्य सैन्य उपकरण की खरीद शामिल है। इसमें निजी उद्योगों के लिए रक्षा अनुसंधान और विकास बजट का 25 फ़ीसदी अलग रखा गया है। इस साल भारत रक्षा बजट आवंटन में दुनिया में पाँचवें नंबर पर है। इस तरह भारत सरकार अपनी नीतियों के माध्यम से घरेलू हथियार उद्योग को बढ़ावा दे रही है। इसी का परिणाम है कि अब भारत अत्याधुनिक तकनीक और क्षमताओं से युक्त आईएनएस विक्रांत जैसे स्वदेशी विमान वाहक पोत का निर्माण कर रहा है। हालाँकि स्वदेशी रूप से निर्मित रक्षा हथियारों की सूची बहुत लंबी है, जिनका यहाँ वर्णन कर पाना संभव नहीं है। फिर भी स्वदेश में विकसित बहुभूमिका वाले हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर प्रचंड का उल्लेख किया जा सकता है। यह दुनिया का एकमात्र लड़ाकू हेलीकॉप्टर है जो करीब 5000 मीटर की ऊंचाई पर हथियारों और ईंधन के काफ़ी ज़्यादा भार के साथ उतरने और उड़ान भरने में सक्षम है। गौरतलब है कि ऐसे लड़ाकू हेलीकॉप्टर की ज़रूरत साल 1999 के कारगिल युद्ध के समय पहली बार महसूस की गई थी। इसके अलावा भारत ने स्वदेश में कई हथियार विकसित किए हैं, जिनमें तेजस विमान, अर्जुन टैंक, आकाश, अस्त्र, पिनाका मिसाइल आदि शामिल हैं। इस तरह दुनिया के सबसे बड़े हथियार आयातक वाले देशों में शामिल भारत अब धीरे धीरे अपनी सैन्य आवश्यकताओं को घरेलू स्तर पर ही पूरा कर रहा है। ऐसे में आइए अब समझने की कोशिश करते हैं कि रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के लिए भारत के सामने क्या चुनौतियाँ हैं। असल में भारतीय हथियार उद्योग को बढ़ावा देने की भारत सरकार के नीतिगत फैसले सराहना योग्य हैं, लेकिन इस सब के बावजूद भी भारत 2017 से 21 में दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक था। इस अवधि में भारत का यह हिस्सा दुनिया भर में हुए हथियारों के आयात का 11 फ़ीसदी था। SIPRI की रिपोर्ट के मुताबिक भारत को प्रमुख हथियारों की आपूर्ति करने वाला रूस सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता था। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि साल 2017 से 2021 के बीच फ्रांस से भारत के हथियारों का आयात 10 गुना से अधिक बढ़ गया। इसकी वजह से फ्रांस भारत का दूसरा सबसे बड़ा हथियार आपूर्तिकर्ता बन गया है।
इसके अलावा भारत में अभी एक टेक्निकल गैप है, क्योंकि भारत में अभी भी अनुसंधान और विकास पर उतना जोर नहीं दिया जा रहा जितने की जरूरत है। बेशक भारत का रक्षा बजट बढ़ रहा है, लेकिन ये उत्पादन क्षमता को बढ़ाने के अलावा सीमा सुरक्षा की वजह से भी बढ़ रहा है। SIPRI की ही रिपोर्ट के मुताबिक भारत का रक्षा खर्च इसलिए भी बढ़ा है क्योंकि पाकिस्तान और चीन के साथ सीमाओं पर स्थिति तनावपूर्ण है। रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के समक्ष चुनौतियों का एक पहलू ये भी है कि घरेलू निजी कंपनियां इस क्षेत्र में तब तक बहुत ज्यादा रुचि नहीं लेंगी जब तक कि उन्हें इसमें मुनाफे के साथ-साथ स्थिरता दिखाई नहीं देती। निजी कंपनियों का इस क्षेत्र से अलगाव रक्षा उपकरणों का निर्यातक देश बनने में भारत के लिए एक बाधा का काम करेगा, क्योंकि केवल सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियां मांग आपूर्ति के अंतराल को पाटने में सक्षम नहीं होंगी। इसके अलावा भारत में रक्षा उद्योग के मुताबिक कौशल प्राप्त पेशेवरों की कमी है। तो आइए समझते हैं कि ऐसे में आगे की राह क्या हो सकती है। सरकार के द्वारा स्वदेशीकरण के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए गए हैं। भारत जहां पहले रक्षा उपकरणों का आयातक था, वहीं अब एक निर्यातक देश के रूप में उभर कर सामने आया है। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि साल 2019 में रक्षा उपकरणों के निर्यात के मामले में भारत का 19वां स्थान था। लेकिन इस सब के बावजूद अभी कई महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जिन पर ध्यान देने की जरूरत है। भारत में टैलेंट की कमी को पूरा करने के लिए रक्षा उद्योग से संबंधित कौशल कार्यक्रम या शिक्षा कार्यक्रम चलाए जाएं, जिससे कि रक्षा उद्योग को जरूरत के मुताबिक पेशेवर मिल सके। इसके साथ ही भारत में रक्षा अनुसंधान और विकास को और अधिक बढ़ावा दिए जाने की जरूरत है। निजी कंपनियों को इस क्षेत्र से जोड़ने के लिए सरकार को प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव जैसी योजना को रक्षा उद्योग क्षेत्र में शुरू करने पर भी विचार करना चाहिए। आइए अब नोट कर लेते हैं आज का प्रश्न। रक्षा उपकरणों के संदर्भ में भारत की आयातक वाली छवि परिवर्तित होकर निर्यातक देश के रूप में हो गई है। इस कथन का परीक्षण कीजिए।